हलो गाईज तो आज 75 डेज हाट चेलेंज का अंठावनवा दिन है 58 डेज तो आज भी मैं उसी तरह से जैसे रोज अपना वर्काउट करने आती हूँ इसकूल से आकर पटापट चली आई हूँ अपना वर्काउट करने और यहां आकर मुझे काफी अच्छा लग रहा है मेरी करने आती हूँ अवल को हुआ है तो हम लोग निकल रहे हैं अभी वाक पर और मेरे बहुत सारे भीवर्स की डिमांड थी संघ कर स regression टो अब हम लोग चल रहे हैं कशनाइब पहुच गया है और इसी से थोड़ा सा आगे जो रामचंद साही संघर हाले हम लोग यहां पहुच गया है और यह गोंने अड़ेक लगी हुई है और इधर बगल में गार्डेन है जो काफी सिस्टमेटिक है और बहुत सुंदर से लगा हुआ है काफी अच्छा है और यह देखिए इस टैच्यू कि इतनी खुबसूरत है तो मतलब काफी अच्छा बाहर का तो लग रहा है वह अंगर देखते हैं कि क्या है कर दो लगा है तो वाक से आने के बाद अब मैं करने जा रहे हैंगो अपना इवनिंग वर्काउट हुआए झारो पने के वर्काउट बाद वर्काउट अब मैं पीने जा रही हुँ. पानी, और आजकर मैं normal पानी ही पी रही हु, गडर्म पानी वाला जो problem था ओ खत्म हो गया है. अब मैं पढ़ने जारी हूँ, गीता और गीता में मैंने आज पढ़ा जो प्रूष प्रिये को प्राप्थोकर हरसीत नहीं हो, और अप्रिये को प्राप्थोकर उद्रिग्न न हो वो इस्तिर बुद्धी संसरहित ब्रह्म बेता पुरुष सच्चतानंद गन प्रभ्रम परमात्वा में एकी भाव से नितिश्थित तो ये रही मेरी आज की सेल्फी इस तरह से 58 दिन यानि की 58 देज जो है 75 देज हार्ट चेलिंज का वो मेरा कम्प्लीट हो गया है और इसी तरह आप लोग वीडियो देखते रहिए और फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाई